दोस्तों, जब आपको भगवान की भक्ति करते हुए काफ़ी समय बीत जाता है, आप साधनाएँ करते हैं, पूरी श्रद्धा से, पूरे विश्वास से आप अपने इष्ट देव को मानते हैं, पूजते हैं तो वे आपको कुछ सिद्धियाँ प्रदान करते हैं जो कि संसार के जो दुख दर्द हैं, नकारात्मक शक्तियाँ हैं और बहुत तरह की परेशानियाँ मानव जीवन को भोगनी पड़ सकती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करते हैं, काफ़ी सालों से करते चले आ रहे हैं तो परमात्मा आपको एक ऐसी दिव्य शक्ति प्रदान करते हैं जो कि आपकी रक्षा करती है नकारात्मक शक्तियों से, दुख दर्दों से, बीमारियों से और भी बहुत तरह की चीज़ों से और होने वाली घटना दुर्घटना के बारे में जो कि आपको सचेत करती है, आपको पहले ही अवगत वो करवा देती है। ऐसी शक्तियाँ भगत को प्रदान करते हैं आपके इष्ट देव। देखिए, जब परमात्मा आपको सिद्धियाँ प्रदान करते हैं, शक्तियाँ प्रदान करते हैं, वो दो तरीकों से कर सकते हैं। सबसे शुरुआती जो सिद्धियाँ हैं वो आपको सपने के माध्यम से प्रदान करेंगे और सपने के माध्यम से आपको आपके इष्ट देव के भव्य और विशाल दर्शन होंगे और होने वाली घटना दुर्घटना के बारे में भी आपको सचेत करेंगे जो कि सत्य साबित होंगी। छोटे बड़े सपने आपको दिखाई देंगे जो कि सत्य साबित होंगे आपके घर के बारे में, आपके जीवन के बारे में। जो भी आपकी स्थिति चली हुई है घर में, किसी भी तरीके का आपके घर का माहौल है, वो आपको सपने के माध्यम से ठीक होता हुआ दिखाई देगा और वो सत्य साबित होगा। दोस्तों, आपके जीवन में कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएँ शुरू हो जाती हैं जो कि सत्य साबित होना शुरू हो जाती हैं और वो आपको पहले ही आपके इष्ट देव बता देंगे, क्योंकि जो भी आप श्रद्धा से, भाव से उनकी भक्ति कर रहे हैं, उसका फल वो आपको प्रदान करते हैं ताकि आप संसार में होने वाली चीज़, घटनाओं के बारे में पता कर सके, अपने जीवन में होने वाली घटना, दुर्घटना के बारे में पहले ही अवगत हो जाएँ और सचेत हो जाएँ। जब ये सारी घटनाएँ आपकी सत्य साबित होना शुरू हो जाएँगी तो आप स्वयं पता कर सकते हैं, आपको स्वयं एहसास हो जाएगा कि आपके द्वारा की गई पूजा पाठ, आपके द्वारा की गई सेवा आराधना आपके इष्ट देव ने स्वीकार की है। पहला संकेत, जब आपकी श्रद्धा से की हुई भक्ति परमात्मा को स्वीकार होती है, उसका पहला संकेत ये है कि आप जो भी श्रद्धा से, पूरे भाव से चीज़ मांगेंगे, जो भी चीज़, किसी भी चीज़ की आपको अगर ज़रूरत है और वो आप अपने इष्ट देव से मांगेंगे तो वो आपको तुरंत मिल जाएगी, क्योंकि आपके इष्ट देव आपको सारी चीज़ें जो हैं संसार की वो प्रदान करते हैं। जो भी आपकी आवश्यकता है वो सारी वो परमात्मा पूरी करते हैं।
दूसरा संकेत, आपको खुली आँखों से इष्ट देव के आपके दर्शन होने लगेंगे, उनके गण, उनके दूत के दर्शन होने लगेंगे। आपके घर के जो देवता पितृ हैं, जो कुल देवता हैं, कुल देवी हैं, उनके साक्षात आपको दर्शन होने लगेंगे खुली आँखों से। साथ ही आपको देवता का अद्भुत और सुंदर रूप आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा। और जो आपके घर में अगर छोटी मोटी परेशानी थी, दिक्कत थी या फिर कोई छोटी मोटी नकारात्मक शक्ति थी, वो भी आपको खुली आँखों से दिखना शुरू हो जाएँगी, जो कि बाहर जाते हुए आपको दिखाई देंगी या फिर आपसे मुक्ति वो मांगते हुए आपको दिखाई देंगी कि मुझे मोक्ष धाम को भेज दो। और आप अगर अपने इष्ट देव से थोड़ी सी प्रार्थना करेंगे कि मेरे घर में जो ये आत्मा है, जो भी परेशानी है, जो नकारात्मक शक्ति है, मोक्ष को जाना चाहती है, हे परमात्मा, हे ईश्वर, इनको मोक्ष को भेज दीजिए आप, तो वो डायरेक्टली मोक्ष को चली जाएँगी और वो आपको इतना ज़्यादा आशीर्वाद दे करके जाएँगी कि आपके या फिर वो आपके घर में ही दूत का कार्य करना शुरू कर देंगी, आपके घर में रक्षा करना वो शुरू कर देंगी नकारात्मक शक्तियों से आपकी, क्योंकि जो उसका मलिन रूप है वो शुद्ध होकर के आपके घर के कार्य में वो लग जाएगा। आपके जो देवता हैं उनको शुद्ध करके आपके घर के दूत के रूप में उनको आपके घर पर ही छोड़ देंगे। अगला संकेत, आपको सपने के माध्यम से भी आपके इष्ट देव के गण के दूतों के दर्शन होंगे, उनकी शक्तियों के दर्शन आपको होंगे। साथ ही आपको मंदिर की घंटी घड़ियाली आवाजें सुनाई देंगी, आपके कानों में मंत्र चला हुआ आपको सुनाई देगा और चाहे आप जाग भी जाएं, उठ भी जाएं, तब भी लगातार वो मंत्र आपको सुनाई देगा। बहुत से लोगों के साथ ये चीज़ें होती हैं, क्या पता उनमें से एक आप भी हो। और जिन लोगों के साथ हुई हैं वो अवश्य रूप से कमेंट में ओम नमः शिवाय लिखें या फिर अपना अनुभव आप कमेंट सेक्शन में अवश्य शेयर करें। मुहूर्त के समय आपको बहुत सारी शक्तियां फील होंगी, बहुत सारी सकारात्मक शक्तियां आपके घर पर आएंगी, आपके शरीर में आएंगी और अगर आपके घर में कोई भी दिक्कत परेशानी चल रही है वो ख़त्म हो जाएंगी और ब्रह्म मुहूर्त के समय ही आपकी आंखें खुलना शुरू हो जाएंगी और बिल्कुल भी आपको नींद नहीं आएगी। जि, जिस टाइम ब्रह्म मुहूर्त होता है, तीन से पाँच बजे के बीच का जो समय होता है, उस समय बहुत लोगों की आंखें खुल जाती हैं। वो इसी कारण से खुलती हैं क्योंकि उनके जीवन में कभी ना कभी उन्होंने या तो इतनी तपस्या की है या फिर किसी जन्म में उन्होंने बहुत सारे धार्मिक कार्य किए हैं, इष्ट देव को मानते थे, वो पूजते थे, या फिर आपके घर के देवता पितर आपके साथ हैं, तभी आपके साथ ये सारी चीज़ें होती हैं। जिन लोगों की आंखें ब्रह्म मुहूर्त में खुलती हैं वे पूजा करना ज़रूर शुरू कर दें अपने इष्ट देव की और बाबा भोलेनाथ को भी वो अपना गुरु मान सकते हैं बाबा भोलेनाथ, क्योंकि जगत गुरु हैं, जगत पिता हैं वो। अगर आपकी भी आंखें ब्रह्म मुहूर्त में खुलती है तो आप बाबा भोलेनाथ की सेवा शुरू कर सकते हैं। रोज़ाना मंदिर जाएं ब्रह्म मुहूर्त के समय ही, क्योंकि मंदिरों के जो है कपाट खुल जाते हैं। आप ब्रह्म मुहूर्त के समय ही एक लोटा जल और दूध डाल के उसमें और थोड़ी सी मिश्री के दाने डाल करके आप बाबा भोलेनाथ को अगर स्नान करा करके आएँगे, शिवलिंग को स्नान करा करके आएँगे तो आपके जीवन में और भी ज़्यादा धार्मिक जो चीज़ें हैं वो होना शुरू हो जाएँगी। पॉजिटिव जो एनर्जी है वो आपको मिलना शुरू हो जाएगी और आपके वारे के न्यारे हो जाएँगे। आपका जीवन ही बदल जाएगा। एक कदम अगर आप परमात्मा की तरफ़ बढ़ा करके देखेंगे तो आपका जीवन ही सुधर जाएगा। संसार की टेंशनें, चिंताएँ, परेशानियाँ, दुख, दर्द, बीमारियाँ, सब चीज़ से आपको मुक्ति प्रा, प्राप्त हो जाएगी और एक असीम शांति, असीम अनुभव आप फील करेंगे और एक अलग से इंसान हो जाएँगे आप। आपको संसार की सब चीज़ों से, दिक्कत परेशानियों से कभी भी कोई टेंशन नहीं होगी।